में चैनल केटिव आमनी आज आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ है एक मेकप किट और यह मेकप किट केवल आपकी इन सब प्रोड़क्स को मिला करके, 2000 रुपीज में आपकी पूरी मेकप किट बन जाती है मतलब 2000 में तोटल 2000 में आपकी पूरी मेकप किट तयार हो जाएगी 2000 से कम के ही प्रोडक्स होए हैं ये भी अगर आप कुछ अच्छे प्रोडक्स ब्रैंडीड प्रोडक्स यूज़ करना चाहरें वैसे तो सारे ही ब्रैंडड है निव्या है और मेबलीन है किस ब्यूटी है इसके लावा बलश वगरा है मास का तो सारे ही ब्रैंडड है इससे भी कुछ अच्छी कॉलिटी की उसकरना चाहरें तो आप कर सकते हैं वह आपके उपर डिपेंड करता है बट जो यह मैंने किट बनाई है और मैं इस किट को यूज़ करती हूं तो यह किट मुझे ऑप्रोक्स 17-1800 रुटीज की पड़ी है मतलब 800 रुपे तक के मेरे स सारे प्रोडक्स हो गए हैं बट फिर अगर आप इसमें कुछ एड करना चाहरे हो तो उसको एड करके उसका अमाउंट एड करके 2000 रुपीस हो जाता है तो इसका जो भी प्रोड़क्स मैंने यूज़ किये हैं इस किट में उसका मैं नाम पूरा डिस्रिप्शन बॉक्स में प्राइज भी डाल दूंगी और टोटल अमाउंट कितना होता है वो भी डाल दूंगी तो यह कुछ प्रोड़क्स है आप देख सकते हो इसमें सारे चीज़े आपकी स्किन कर से लेकर के आपके मेकप को लांग लास्टिंग बनाने तक आपके मेकप को रिमूव करने तक और कर दीज़ेगा तो आने वाले वीडियो से आप नौटिफाइड रूपाएंगी कुछ हेल्फुल वीडियो आपके लिए लाने वाली हूंगा तो फर्स्ट हम स्टार्ट करते हैं अपने मेकप से स्टार्टिंग मेकप से ही तो फर्स्ट आप यूज कर सकते हो यह इसाजिया सेकेंड के बाद क्रीम के लिए आपके फेस को ड्राइनस हो रही है तो मॉस्टराइज करने के लिए आप यूज कर सकते हो निव्या का ऐलो एरा क्रीम यह मैंने अभी रीसेंटली नया ही खरीदा है और इसका प्राइज ए 49 रूपीज और कॉंटिटी है इसकी 50 ml की तो काफ प्राइमर रहा है इसके लावा भी कुछ प्राइमर यूज कर बड़ अच्छे नहीं लगे वाट परी थे हो काफी तो यह वाला किस बूटी का प्राइमर 150 रूपीज का मुझे मिला था लोकल मार्केट से और ऑल डेस के लिए 30 ml की कॉंटिटी है तो प्राइमर के लिए का बीबी फांडेशन ब्लम्स ब्लम क्रीम तो यह काफी अच्छा है यह मुझे बहुत अच्छा लगा यह शेड आपको इसमें मिल जाते हैं यह रोस फ्लेवर में है इसकी कॉंटिटी तो इस पर मेंशन नहीं है बट यह मुझे 100 रुपीज में मिल गया था लोकल मार्केट करूँगी दिन फांडेशन के बाद आते हैं कंसीलर पर तो कंसीलर के लिए मैं आपको सजेस्ट करूँगी यह यह एमवाइबे की रनवे स्टिक और मेरा शेड नंबर है इस पर शेड मेंशन नहीं है तो यह मुझे 100 रुपीज के मिली थी और यह शेड मुझे बहुत पसं कर दो आप यह एदिया की लिए यह वाले स्टिक यूज कर सकते हो यह आप एडियास की कंसीलर स्टिक भी उस कर सकते हो जो कि आपको 100 रुपीज में एजली लोकल मार्केट में मिल जाती है उसके बाद पेस की कंटोरिंग के लिए अगर आप कंटोर करते हो फेस को तो आप यही एन वाए बे की कंटोरि स्टिक भी उस कर सकते हो मेरा शेड है एन वाए बे सी एस सेवन फोर पॉर पॉन्ट वाइटी रुपीज में मिल गया थी अभी इसका प्राइस बढ़ गया है और इसकी रिख सकते हो आप कितनी अच्छी कॉंटिट आई है मुझे कॉंटिटी क इसकी पैकेजिंग जादा अच्छी लगी बिकॉस की बिल्कुल लाइट वेटेड को है और बिल्कुल मैट है तो मुझे बहुत पसंद आई तो कंटोरि स्टिक के लिए आप इसे यूज कर सकते हो कंटोर के बाद हम आते हैं आई मेकप पर तो आई मेकप के लिए आप यू मेरा शेड नंबर है 6777 इस पर 6777 नंबर डला है और यह मुझे 150 रुपीज का मिला था लोकल मार्केट से लिया था और पिंग्मेंटेशन के लिए मैं आपको बता देती हूँ तो आपको इसकी संद कोई ब्रश भी लेन पड़ेगा क्यूंकि छोटा अप्लिकेटर आता है जिससे आप इजीली अपना मेकप कर सकते हो तो इस स्मोकी आइस के लिए यह ब्लैक कलर आप यूज कर सकते हूं मैं बहुत ही मैंने केवल एक बार ही टच किया है और एक बार टच में आप देख सकते हूं किता पिंग्मेंटेड है आप चाहूं तो अगर पावडरी कंटोर करना चाहरे हो तो आप यह वाला कलर यूज कर सकते हूं एक बार ही टच कर दो केवल अपने फिंगर पर क्यूंकि यह जो कलर जे काफी पिंग्मेंटेड है आपकी देख सकते हूं इसके लावा है यह गोल्डन कलर है यह ग्रीन कलर है यह ब्राउंड कंटोरी है यह परपल यह थोडां पिंकिश कलर है यह थोड़ी शिम्भरी है तो शिम्भरी कलरוז भी है इसमें तीन्चाढ शिम्री कलर है और कुछ बिलकुल मैड है और एक हायलाीटिंग के लिए भी दी रखाया यह 140 रुपीज का है और यह काफी अच्छा लाइनर है मुझे पर्सनली बहुत पसंद है बिकाज यह काफी लॉग लास्टिंग है लगाने में एजी होता है आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आती है आप देख सकते हो इसका एप्लिकेटर कितना पतला है और देख सकते हो यह कि अब यूज कर सकते हो तो लाइनर के लिए मैं आपको यह श्टीक और किका लाइनर सजिस करोंगी दन लाइनर के बाद आते हैं काजल पर काजल के लिए आप यूज कर सकते हो यह लॉर्याल का काजल तो यह मुझे 50 रुपीज का ही मिला था लैक में लिया था तो वह यूज कर सकते हो काफी सारे ओप्शन रहते हैं काजल के लिए और फेस मेकप के लिए एक प्रोड़क रह गया चुकि यह कॉंपक तो कॉंपक आप यूज कर सकते हो यह मेबलीन नियॉयोंक का और मेरा शेड है नेचरल परल परल शेड है और यह मुझे मिला था इसी के साथ अगर आप लिपकाट से मंगाओगी तो जादा अच्छा रहा है क्या आपको कम प्राइस में मिल जाएगा इसी के साथ अगर आप लिपकाट से कुछ ज्यादा चीजे मंगा तो चारपास प्रोड़क्स मंगा तो आपको शाज शिपिंग प्री हो जाएगी तो आप मंगा सक तो अब आते हैं इस पर तो आपको इसमें मिरर भी मिल रहा है तो आपको अलग से मिरर नहीं लेना पड़ेगा तो मिरर आपको मिल रहा है अच्छा कासा और मिरर के बाद आपको इसमें एक पर्फ भी मिल रहा है जिससे आप अप्लाइ कर सकते हो तो मैंने इसे यूज किया और flip card पे भी तो compact के लिए यह अब eye makeup पे दुबारा से आते हैं तो eye makeup में हमारा रह गया था mascara तो mascara के लिए आप यूज़ कर सकते हो यह blue heaven का mascara walk free है यह और 125 रुपीस का है तो इसमें मुझे इसकी packaging बहुत अच्छी लगी तो मैंने इसलिए इसे लिया था बड़ी काम भी बहुत अच्छा करते हैं कापी अच्छी से curl करता है आपकी आइस पो तो आप यह वाला भी यूज़ कर सकते हो यह 125 का या यूज़ कर सकते हो आप में पाने में काफी अच्छी है आपके फेस पी काफी अच्छा टच देती है ऐसा नहीं लगता है कि आपने कुछ लगाया हुआ है तो आप यह यूज़ कर सकते हो यह 30 रुपीस की मुझे मिली तो उसके बाद बलश के लिए तो बलश के लिए मैं आपको सजेस्ट करूँगी क यह इस तरह के से उपन होता है मुझे इसके पैकेजिंग प्रिंट बहुत अच्छ लगी क्योंकि इसमें फ्लावर प्रिंट है और यह प्रिंट मुझे बहुत अच्छ लगी इसमें एक एप्लीकेटर भी आया था और प्रिंग्मेंटेशन की मैं बाद करूँ आप देख सक कर सकते हो इसके बाद आते हैं हाइलाइटिंग के लिए तो आप चाहो तो इसके लावा ग्लैम का हाइलाइटर ले सकते हो बट मैं आपको यह वाला ऐसे फार का सज़ेस्ट करेंगा बिकाउस की यह 100 रुपीस का आपको इसली मार्केट में मिल जाएगा मैंने इसे 100 रुप है और इसका भी मुझे पैकेजिंग भी बहुत अच्छी लगी और इस पर जो डिजाइन बना हुआ है इस तरिका का वो भी बहुत अच्छ लगा इसमें ब्लश भी आता है अभी मेरे लोकल मार्केट में मुझे मिलने रहा है और आनलाइन काफी जादा इसके प्राइजे ल आपको तो अगर हाइलाइटर के लिए आप यूज करना चाहरा है तो आप यह यूज कर सकते हो आप देख सकते हो इस हाइलाइटर में शिमर नहीं पर इसमें है यह आई शाडव पैलेट वाला है तो वान ट्वेंटी रूपीस में आपको मिल रहा है और मेरा नंबर है 7038 त चर्म का भी म्ल रहा हैा और यह आपको यह यह वाला सच्रेस्ण कर रहें उसके बाद आपके लिप मॉस्टराइज करूना भी ज़रूरी है यह आप यूज कर सकते हो यह मैट लूक का लिबória यह 75 रूपीस की लिए चक्तिंस से अपर लोकल मार्कट से फेने चाहन ग help मिली बहुत ही light pink color यह तो यह काफी अच्छा हलका सा शाइनिंग है इसमें quantity अच्छी तो 75 रुपीस में लिप बाम के लिए यह यूज कर सकते हो उसके बाद आते हैं लिप्स्टिक के लिए तो लिप्स्टिक के लिए एक शेड तो आप पूरी शादी में लगाओगे नहीं तो मेर अच्छी रुपीस वाले भी यूज कर सकते हो और अन्वाइन की लिप्शिक्स आती है बिलट लिप्स्टिक वह भी काफी अच्छी होती है तो मैं इन शेड्स की बात करते हूँ यह हूवा बूटी की यह मुझे 60 रुपीस की लोकल मार्केट से मिलीती अगर आप इसे फिल कि इस ब्यूटी मेकप की और यह है मैट लिप्स्टिक अल्टर स्मूध मैट लिक्विट लिप्स्टिक और यह रेट कलर मुझे बहुत अच्छा लगा विकास कि टमेटो रेड है यह बोल सकते हैं बलड रेड है तो यह है रूबी रेड रूबी रेड और इसका नमबर है यह इसकी पैकेजिंग मुझे बहुत प्यारी लगी तो आप यह वाली उस कर सकते हैं यह भी 100 रूपीज के देन आते हैं बुलेट लिप्स्टिक पर तो यह है अलटी नाटीन कलर पॉप मैट लिप्स्टिक तो यह 100 रूपीज की है मेरा शेड है W14 और यह कलर मेरा फेवरे यह पॉपल.com से मंगाई है इसके बाद यह है हाफ एन हाफ की रैड लिप्स्टिक शेड नंबर है इसका 2 यह थोड़ी थिक फॉर्म में है तो यह काफी अच्छा पाटी लुक देती है आप देख सकते हो आप देख सकते हो यह बिल्कुल रैड कलर है तो यह मेरी रैड कलर की फॉर्स सिक जो मैंने ली थी ये मुझे बहुत पसंद है बर यह थाओ से ब्लेंड करना चाहते हो अबना फांडेशन वह सकते होर आप चाहो तो यह स्थारी का ब्लेंडर भी उसको तो यह वाला большой अङ AWSी में भी blenders मिलते हैं easily market में तो यह वाला blender है यह मुझे 50 रुपीज में ही मिल गया था तो आपको इसको थोड़ा सा गीला करना होता है और आप अपने जो भी contouring कर रहे हो कंसीलिंग कर रहे हो तो उससे आप इसको बहुत ही easily blend कर सकते हो यह थोड़ा tight form में हैं बट इससे भी अच्छे वाले आते हैं अगर आप चाहो तो 50 रुपीज में आप ले सकते हो अब तो 40 रुपीज में ही आना है तो जल्दी ही में वह दूसरे और लेने वाले हूँ में जो यूज करती हूँ वह यह ओस्वा का यूज करती हूँ पर्फ्यूम स्प्रे है यह और यह मुझे काफी पसंद है डेली बेसिस पे में भी यही वाला लगाती हूँ अब चाहो तो आपना पसंद वाला भी लगा सकते हो छोटे पैकेजिंग में भी आने लगे हैं 21 ग्राम की कॉंट्रिटी दे रखी है यह है इसमें और भी कलर जाते हैं तो आप वी ले सकते हो एज अ फ्लेवर वाइज तो यह पर्फ्यूम के लिए उसको सेट भी करना होगा तो उसके लिए आपको लगता है मेकप सेटिंग स्प्रे तो आप मेकप सेटिंग स्प्रे के यह वाला यूज कर सकते हो यह है क्योस ब्यूटी का मेकप मेकप फिक्सर स्प्रे विद्थ विटामिन ए एंड अलो एरा तो यह अलो एरा का है अगर आप इससे फ्लिप कार्ट से लेते हो तो यह आपको 130 रुपीज में मिलेगा मुझे लोकल मार्केट से यह मिला है 150 कांटिटी है आप चाहू तो एडियास का भी ले सकते हैं एडियास का 200 ml की कौंटिटी आती है और वह आपको मिल जाता है 110 का उसका अगर एक्चल प्राइस की बात कर दो केवाल 86 रुपीज का था लेकिन फ्लिप कार्ट से मैंने मंगाया तो डिलिवरी चार्जर पर अपिए अज्जा है यह एलो एयर का तो आप देख सकते हो इसमें बिलकुल भी वाटरी नहीं है यह अलग सी शाइन देता है तो आप यह वाला एक कर सेटिंग स्प्रे यूज कर सकते हो और अब मेकप के बाद आप पॉश भी करना चाहते हो या पहले वोश भी करना चाहते हो गया अपने फेस को तो फेश वाश के लिए मैं आपको सद्धिस करूंगी हिमालया सीन्स 1930 पर फेक्ट नीम फेस वाश यह 15 रुपे का है आप चोटा भी ले सकते हो यह 15 रुपे वाला है चोटा और अपचा हो तो बड़ा भी ले सकते हो इससे थोड़ा बड़ा भी आता है हो कमप्राइजिस में आपको मिल जाता है बट अगर छोटा लेते हो तो कैरी करने में अचा है ट्रवेंट फ्रेंड़ी है और 15 ml की कॉंप्रिटी है एडलीस 4-5 ताइम आपका फेश एजली वाश हो जाता है इसमें तो फेस वाश में डेली बेसिस पर भी यही वाला यूज करते हूं मेरे पास बड़ा वाला है वह 110 रुपे का है आइटिंग 20-200 ग्राम की कॉंप्रिटी है तो यह वाला आप यूज कर सकते हो इसके लावा भी दूसरे वाले भी आते हैं आपको जो सूट होता है यूज कर सकते बट यह नीन का है तो सूट हो जाएगा को दिक्कत न लिखा हुआ है और इसमें बहुत सारी चीज़े लिखी है सॉफ्ट है और 25 वाइब जाती है तो आपको तुछार वाइब में हो जाएगा अपका फेस क्लीन हो जाएगा पर यह है कि अगर आपको जादा लग रही है तो भी अच्छा रहेगा 50 रुपीज में आपको 25 वाइ कि बहुत सारी चीज़े हम वाटर प्रोव यूज़ कर लेते हैं तो यही कुछ प्रोड़क्स से जिससे मैंने एक मेक अप किट तैयार की है अगर आपको यह वीडियो पसंदा है गाइस तो मेक शूर मेरे चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करना बिल कर दीजेगा तो आने वाली वीडियो से आप नॉटिफाइट हो पाएंगे और कुछ चीज़े मैंने आपको बता दिये कि फ्लिपकार्ट समंगाएंगे तो आपको कंप्राइजिस में मिल जाएंगी और सारी चीज़े आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी तो थैंक त्यकिज़ कि वाच nationally आपको जय है